Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twinflame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, सबसे पहले मैं अपनी सोल फैमिली को आज दशहरे की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। विजयादशमी का ये पर्व जो कि हर वर्ष मनाया जाता है, जो अंधकार पर प्रकाश की विजय को बताता है, और ये एक ऐसा पर्व है जिसके द्वारा हम ये देख पाते हैं कि असत्य कभी भी बना नहीं रहता, झूठ कभी भी बना नहीं रहता, अंधकार कभी भी बना नहीं रहता। उसे एक न एक दिन खत्म होना ही है, क्योंकि सत्य को कभी भी दबाया नहीं जा सकता, सत्य को कभी भी ख़त्म नहीं किया जा सकता, सत्य को एक दिन जीतना ही है। अगर आप इस संदेश से जुड़ पा रहे हैं तो आप ब्लेस्ड हैं, आपका जीवन धन्य है, आप चोजन वन हैं, आप एक star seed, light worker, twin flames हो सकते हैं। प्रियो, आज के दिन जबकि विजयादशमी का पर्व, जो प्रकाश और अंधकार की एक लड़ाई जिसमें प्रकाश की जीत होती है, तो ये आप लोगों के विषय में ही बात कही जा रही है। जो चोजन वन होते हैं, जो चुने हुए लोग होते हैं, वो प्रकाश के लोग होते हैं, वो सत्य के लोग होते हैं। उनमें जो बीज होता है वो सत्य का होता है। उनके जीवन में चाहे कितने भी अंधकार आए, कितनी भी परीक्षाएं आए, तकलीफें आए, समस्याएं आए, लेकिन वो कभी भी झूठ और असत्य के आगे घुटने नहीं टेकते। वो हमेशा सत्य के मार्ग पर चलते हैं, चाहे कितनी भी ठोकरें लगे, चाहे लोगों के द्वारा उन्हें कितनी भी ताड़ना मिले, लेकिन वो कभी भी झूठ का साथ नहीं देते। इसलिए वो सत्य के लोग कहलाते हैं और वो आप हैं। इस संसार में चोजन वन की संख्या बहुत कम है, क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो सत्य के साथ चल पाते हैं, सत्य के लिए चल पाते हैं। इसीलिए वो डिवाइन के इतने निकट होते हैं, जो ब्लेस्ड होते हैं, जिसे परमेश्वर डिवाइन गॉड भी धन्य कहते हैं। टेन टेन पोर्टल में जब मैं अपनी सोल फैमिली के लिए प्रेयर कर रही थी तो डिवाइन ने जो मुझे मैसेज दिए, उसके अंतर्गत उन्होंने आपके लिए वो ब्लेसिंग रखी है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और उसके साथ ही आपके एंसेस्टर्स, आपके पूर्वज, उन्होंने भी अपना आशीर्वाद आपको भेजा है।
आप जानते हैं कि जब पितृपक्ष का समापन हुआ और आपके पितृगण प्रस्थान करे, उस वक्त उन्होंने अपनी ब्लेसिंग आप तक पहुंचाई है और उन्होंने ईश्वर से यह प्रार्थना की है कि आप में से जितने भी लोगों ने बहुत श्रद्धा, प्रेम, विश्वास के साथ अपने पूर्वजों की सेवा की, उनका आदर सत्कार किया, खिलाया पिलाया, उनको ब्लेसिंग दी जाए, उनकी जो भी मनोकामनाएं हैं वो पूरी हो। और इस प्रकार आपके पितृगण, आपके देव, आपके इष्ट परमपिता परमेश्वर, इन सभी ने जो ब्लेसिंग दी है वो मैं आपको बताना चाहती हूँ वचन के माध्यम से। होली बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट की बुक यशायाह अध्याय 45 के तीसरे पद में लिखा है, मैं तुझको अंधकार में छिपा हुआ और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन दूंगा, जिससे तू जाने कि मैं इस्राएल का परमेश्वर यहोवा हूँ, जो तुझे नाम लेकर बुलाता है। इस वचन का तात्पर्य बहुत ही भेदपूर्ण है, जिसे आपको समझना है। यहाँ पर लिखा है कि मैं तुझको अंधकार में छिपा हुआ और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन दूंगा। इसे देखकर ऐसा लगता है जब हम प्रारंभ में बचपन में जब कथा कहानियाँ पढ़ते थे, जब एक मनुष्य किसी स्थान पर गया, उसने खुदाई की और एक कलश निकला जिसमें सोने के सिक्के थे, बहुत से हीरे जवाहरात थे, और ये उसके लिए एक आकस्मिक आय थी जिसकी कल्पना उसने नहीं की थी। तो वही बात यहाँ पर दिखाई देती है, लेकिन इसका अर्थ कुछ और है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि मैं तुझको अंधकार में छिपा हुआ और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन दूंगा। अंधकार में छिपा हुआ यानी कि ऐसी जगह जहाँ की उम्मीद भी आपने नहीं की है, ऐसे स्थान जिसको कभी भी आपने जाना नहीं है, वो आकस्मिक आय है, वो अकस्मात ही आपको प्राप्त होंगे। हो सकता है आपने कभी अपना धन कहीं निवेश किया हो और वहाँ से उसके आने की कोई उम्मीद ना हो, लेकिन अकस्मात ही आपको आय प्राप्त होती है। गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन यानी कि जो स्थान ऐसी जो आपने कल्पना नहीं की है, उम्मीद नहीं की है, आपने कभी सोचा भी नहीं है, उस जगह से आपके लिए धन आएगा। ऐसी ऐसी आय आपको प्राप्त होंगी जिसके बारे में आपने कभी उम्मीद नहीं की थी या आपने कभी सोचा भी नहीं था। तो यहाँ पर जहाँ एक और थ्री डी में हम धन की बात करते हैं, उसी प्रकार आध्यात्मिक जगत में धन को ज्ञान कहते हैं और ज्ञान का अर्थ होता है परमेश्वर, बुद्धि, विवेक, विजडम। तो जो लोग अपने सोल पर्पस पे आगे बढ़ रहे हैं उनको बहुत से स्पिरिचुअल गिफ्ट्स मिलेंगे, आत्मिक वरदान मिलेंगे, ताकि वो अपने क्षेत्र में और बेहतर काम कर सके।
और इस ज्ञान के द्वारा जो उनको मिल रहा है, वो आत्मिक वरदान जो उनको मिल रहा है, उससे वो धन अर्जित कर सके। तो इस प्रकार ऐसा धन जिसकी कल्पना आपने कभी नहीं की है, वो आपको मिलने जा रहा है। उसके अलावा आपकी कोई ऐसी इच्छा, आपकी मनोकामना, आपकी विश जो आपने अपने मन में रखी है और आपको ये लगता है कि वो कभी भी पूरी नहीं होने वाली, वो मनोकामनाएं भी पूरी होने जा रही है। क्योंकि यहाँ पर आकस्मिक आय का अर्थ ही वही है, यानी कि जिसकी कभी आपने कल्पना नहीं की है, जिसकी आपने उम्मीद छोड़ दी है, वो आपको मिलेगी। तो ये थ्री डी में भी हो सकता है और आध्यात्मिक जगत में भी हो सकता है। ये आपके लिए एक ब्लेसिंग है जो आपको मिलने जा रहा है। आगे लिखा है कि जिससे तू जाने कि मैं इस्राएल का परमेश्वर यहोवा हूँ जो तुझे नाम लेकर बुलाता है। इस्राएल पश्चिम एशिया में एक देश है, लेकिन आपको मालूम होगा कि बाइबल में इस्राएल एक चोजन वन के लिए कही जाती है, एक चुने हुए पात्र के लिए कही जाती है, एक ब्लेस्ड पर्सन के लिए कही जाती है। क्योंकि इस्राएल का अर्थ है पावरफुल, यानी कि जो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है, और वो एक चोजन वन, एक चुने हुए की बात कहता है, जिसको परमेश्वर ने प्रोटेक्ट किया है, जिसके लिए परमेश्वर ने एक महान योजना बनाई है, जिस पर परमेश्वर की दृष्टि हर वक्त रहती है। और परमेश्वर हमेशा ये देखते हैं कि उनके चुने हुए लोग क्या कर रहे हैं। यहाँ पर जिस प्रकार ये लिखा हुआ है कि वह तुझे नाम लेकर बुलाता है। इस संसार में कितने लोग हैं, तो सभी के नाम को परमेश्वर कैसे जानते हैं? नाम का अर्थ है एनर्जी, कि आपकी एनर्जी से परमेश्वर आपको पहचानते हैं। क्योंकि परमेश्वर, वो गॉड, वो खुदा स्वयं एक सुपरनैचुरल पावर है, एक एनर्जी है, और हम सभी में उसका एक अंश है। और जो चुने हुए लोग होते हैं, जो चोजन वन होते हैं, उसमें परमेश्वर का अंश होता है। उन्हें सत्य के लोग कहा जाता है। वो एक प्योर सोल होते हैं, वो एक निश्चित उद्देश्य के लिए इस धरती पर आते हैं और परमेश्वर उनके लिए एक महान योजना बनाकर उन्हें इस धरती पर भेजता है। और इसमें twin flames, star seed, light worker शामिल होते हैं। तो आप ही वो ब्लेस्ड पर्सन हैं जो इस धरती पर आए हैं, क्योंकि आपके जीवन का एक उद्देश्य है और परमेश्वर की दृष्टि हमेशा आप पर है। आप हमेशा परमेश्वर के द्वारा प्रोटेक्ट हैं।
परमेश्वर डिवाइन आपको समय-समय पर संदेश देते हैं एंजल्स के द्वारा, स्पिरिट गाइड्स के द्वारा। वो हमेशा आपके संपर्क में रहते हैं, आपसे कन्वर्सेशन करते हैं, क्योंकि आप चुने हुए लोग हैं, आप उनके अत्यंत निकट रहते हैं। ये स्थान हर किसी को नहीं मिलता। आप चोजन वन हैं, आप चुने हुए हैं, इसलिए आपको ये स्थान मिला है कि आप परमेश्वर के अत्यंत निकट रहें और परमेश्वर की उन गुप्त बातों को जान सके, समझ सके। इसलिए आज परमेश्वर आपसे यही कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें ऐसा धन दूंगा जो अंधकार में छिपा हुआ है, गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ है, जिन्हें तू जानता नहीं, तू नहीं समझता कि आय कहाँ से आने वाली है। ऐसे कौन-कौन से ज्ञान, ऐसे कौन-कौन से वरदान हैं जो तुझे मिलने वाले हैं और मैंने तुझे इसके लिए चुना है। आपको मालूम होगा प्रियो कि जब आप अपने इष्ट यानी कि अपने परमेश्वर को प्रसन्न कर लेते हैं और उसके साथ ही अपने पितरों को भी प्रसन्न कर लेते हैं, तो आपके पास इतनी ब्लेसिंग होती है जिसके द्वारा आपका जीवन बहुत ही सुखमय रीति से आगे बढ़ता है। आपके काम में किसी प्रकार की रुकावट नहीं आती, सारी बाधाएं, सारी रुकावटें दूर हो जाती है। तो वचन के द्वारा जो भी डिवाइन मैसेज आपके सामने आया है, उसके साथ ही आपके एंसेस्टर भी आपको ब्लेसिंग दे रहे हैं कि आपके मन में जो भी मनोकामनाएं हैं, जो भी इच्छाएं हैं, वो पूरी हो। और इसके द्वारा कि आपको जो अंधकार में छिपा हुआ धन या गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन दिया जा रहा है, ये वो मनोकामनाएं हैं, वो इच्छाएं हैं जो आपने कभी की थी और आपको कभी उम्मीद नहीं थी कि वो पूरी होंगी, लेकिन अब वो पूरी होने जा रही है। हो सकता है आपको कोई हेल्थ इशू हो तो वो अब ठीक होने जा रहा है। आपको एक अच्छे स्वास्थ्य का वरदान मिल रहा है। आपके जीवन में अगर बहुत अंधकार, उदासी या हताशा, निराशा या कोई बंधन था, तो वो सारे बंधन अब टूट रहे हैं, क्योंकि अब आपको एक नई दिशा मिलेगी। आपके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होगा।
आपने अगर अपने जॉब, सर्विस या बिजनेस में लॉस को देखा है तो यहाँ पर आपको आशीर्वाद मिल रहा है धन का, कि अकस्मात धन आपको मिलेंगे, वो सपोर्ट, वो हेल्प आपको मिलेंगे और वो डिवाइन की ओर से होंगे, लेकिन माध्यम कोई इंसान होगा। यहाँ पर जो लोग आध्यात्मिक क्षेत्र में हैं या अपने सोल पर्पस पर कार्य कर रहे हैं, उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, उनको स्पिरिचुअल गिफ्ट्स दिए जाएंगे। वो हायर डायमेंशन रेस करेंगे, वो दूसरों को मार्गदर्शन करेंगे, दूसरों को हील करेंगे, उनको रास्ता दिखाएंगे। तो इस प्रकार जो आपका जीवन पूरी रीति से परिवर्तित हो जाएगा, क्योंकि एक ऐसी ब्लेसिंग जो आपके पास आ रही है, जिसके द्वारा डिवाइन आपको आशीर्वाद दे रहे हैं कि आप खुश रहें, अपने जीवन में हर पल हर क्षण आनंद को महसूस करें, किसी भी बात की चिंता ना करें। अगर आपके किसी के साथ रिलेशनशिप ब्रेक हो गए थे तो वहाँ पर भी आपको शांति मिलेगी। आपको एक ऐसी स्थिति में लाया जाएगा जब आप एक मिरेकल को देखेंगे। आपने जो कुछ खोया है वो आपके पास वापस आएगा दुगने परिमाण में, चाहे वो नाम हो, पद हो, प्रतिष्ठा हो, धन हो, जो भी, वो सब कुछ आपको दुगने रूप में मिलने वाला है। तो किसी भी बात की चिंता मत करिए, सकारात्मक रहिए, डिवाइन पर फेथ रखिए, डिवाइन का हर वक्त धन्यवाद करिए, क्योंकि जो कुछ आपको मिलता है इस जीवन में वो डिवाइन के आशीर्वाद से, उनके अनुग्रह से मिलता है। और आप वो चुने हुए लोग हैं जो उस ब्लेसिंग को पाने वाले हैं। और ये सब कुछ आपके जीवन में बहुत जल्द होने वाला है। आप एक अद्भुत चमत्कार को अपने जीवन में प्राप्त करने वाले हैं। आज मैं एक विशेष बात आपसे करना चाहती हूँ प्रियो। आज का पर्व जीत का है, विजय का है, प्रकाश का है और आप एक वॉरियर हैं, आप एक विजेता हैं, आप सत्य के लोग हैं जो हर परिस्थिति में लड़कर निकलते हैं विजेता के रूप में।
आज अगर आप में से बहुतों की स्थिति ये हो सकती है कि आप निराशा को, हताशा को महसूस कर रहे हो, किसी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा संघर्ष कर रहे हो और बातें आपके लिए पूरी रीति से नकारात्मक हो चुकी है और आपको लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया, तो याद रखिए कि जहाँ पर सब कुछ खत्म हो जाता है वहीं पर एक नया प्रारंभ होता है, न्यू बिगनिंग होती है। इस Twinflame journey में जो एसेंशन की प्रक्रिया है उसमें एक उदाहरण है फिनिक्स पक्षी का, जो जलने के बाद राख के ढेर में से फिर से उठता है जीवित होकर एक नई ऊर्जा के साथ, और वो आप हैं। आप भी वैसे ही उठेंगे, ग्रेसफुल होकर, मजबूत और शक्तिशाली रूप में, और इसे दुनिया देखेगी। आज चाहे आप हताश हो, निराश हो, ये बातें मैटर नहीं करती। इंपॉर्टेंट ये है कि आप इन परिस्थितियों को बदल सकते हैं अपने विश्वास के द्वारा। अपने विश्वास को कभी मत खोना, कभी भी परिस्थितियों से हार मत मानना, क्योंकि आपका जो विश्वास है वो सारी असंभव बातों को बदल सकता है, चमत्कार ला सकता है। और डिवाइन भी चमत्कार उन्हीं के लिए करते हैं जो विश्वास रखता है। तो अपने विश्वास में चलिए, किसी भी बात की चिंता मत करिए, सकारात्मक रहिए, आपके लिए सब कुछ मंगलमय होगा। तो आप सबों के लिए मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करती हूँ कि आपको परमेश्वर दुगने परिमाण में आपको बहुतायत की आशीष दे। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।